अगर आपको मेरा रेसिपी पसंद आया है तो मेरे चाइनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए हेलो एवरीवन आज हम लोग कठल के चिब्स बनाएगे उसके लिए कठल को चोड़े-चोड़े टुकड़ों में कटकरके लिए है उसके बीच निकाले है और स्वात के अनुसार नमक स्वात के अनुसार नमक डालेंगे और इसको मिक्स करके लेंगे अच्छे से मिक्स होचके अभी गैस को मिडियम रिट पे रखा है चिप्स को फ्राइ करने के लिए हमने तेल को गरम करने के लिए रखा है और कठल के चिप्स के लिए कोकोनट ओईल का यूज करते है फॉर्चुन ओईल का यूज नहीं करना है तेल गरम हो चुका है अभी हम लोग चीप्स को फ्राई करने के लिए लेंगे क्रिस्पी होने तब चीप्स को फ्राई करना है चीप्स बन चुके है अभी उसको निकालना है कि अच्छे से कलर चेंज हो चुका है उसका हमारे पूरे चीप्स फ्राई करके अभी तयार हैं कि अच्छे में पुके हैं अच्छे से का